improvement exam kya hota hai, improvement exam क्या है, इसका फॉर्म कब भराता है, एडमिट कार्ड कब आता है, रिजल्ट कब आता है, एग्जाम कब होता है, सारी बातें आपको इस वीडियो में बिल्कुल क्लियर मालूम पड़ने वाली हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको इम्प्रूवमेंट एग्जाम के बारे में कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। देखिए, बिहार बोर्ड की तरफ से जो मैट्रिक इंटर का एनुअल एग्जाम होता है, अगर कोई बच्चा उसमें बैठा, वो पास तो हो गया पर उसका नंबर कम है, तो आपको पता होगा कि पास होने पर कंपार्टमेंटल तो दे नहीं सकते, ज्यादा से ज्यादा यही करा सकते हैं कि आप स्क्रूटनी करा सकते हैं, नंबर बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा कोई गारंटी नहीं है। तो पास हो गए पर नंबर कम है, तो आपके पास एक विकल्प होता है इम्प्रूवमेंट एग्जाम दे करके अपने रिजल्ट को और बेहतर करने का। तो इम्प्रूवमेंट एग्जाम यही है, यानी इसको हिंदी में कहते हैं समुन्नत परीक्षा, और इम्प्रूवमेंट एग्जाम को ही बेटरमेंट एग्जाम भी कहते हैं। अब सवाल ये उठता है कि इसके लिए फॉर्म कौन भर सकता है। तो अगर आपका नंबर जो है मैट्रिक इंटर का एग्जाम में कम आया है, आप संतुष्ट नहीं हैं, तो आप चाहें तो इस एग्जाम का फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन बिहार बोर्ड हर एक छात्र को इम्प्रूवमेंट एग्जाम के कैंडिडेट के रूप में स्वीकार नहीं करता। आपको इसके लिए पहले अपने स्कूल कॉलेज से चेक करवाना होगा। अब ये प्रक्रिया क्या होगी, कैसे एग्जाम का फॉर्म भरेंगे, तो देखिए, हर साल जो फाइनल एग्जाम होता है ना मैट्रिक इंटर का, उसका जो फॉर्म भराता है एग्जामिनेशन फॉर्म, उसी फॉर्म के साथ इम्प्रूवमेंट एग्जाम का भी फॉर्म भराता है। मतलब अगर आपके स्कूल में 2024 में एग्जाम देने वालों का मैट्रिक का या इंटर का फॉर्म भरा रहा है, मतलब इंप्रूवमेंट का भी फॉर्म भरा रहा है, तो ऐसे टाइम पर आपको सिंपली चुपचाप चले जाना है वहां अपने स्कूल में या कॉलेज में जहां से आपने मैट्रिक इंटर का एग्जाम दिया था, और वहां पर आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भर देना है। जो शुल्क लगेगा वो दे करके एग्जाम फॉर्म भर देना है। उसके बाद जब मैट्रिक इंटर 2024 वालों का एडमिट कार्ड आएगा तो आपका भी आएगा। उसके बाद जब उनका एग्जाम होगा तो उन्हीं के साथ आपका भी एग्जाम हो जाएगा, और जब उनका रिजल्ट आएगा तो आपका भी रिजल्ट आएगा। मतलब एग्जाम साथ में होता है, कॉपी वही रहती है, ओएमआर वही रहता है, क्वेश्चन पेपर वही रहता है, बस फर्क इतना है कि बाकी बच्चे रेगुलर स्टूडेंट के रूप में एग्जाम दे रहे हैं और आप इम्प्रूवमेंट एग्जाम के रूप में एग्जाम दे रहे हैं। तो यही फर्क है, बाकी कोई फर्क नहीं है। अब रही बात यहां पर यह कि जो 2023 में बच्चे पास हुए, जिन्होंने 2023 में मैट्रिक या इंटर बिहार बोर्ड से पास किया, वह ये कंपार्टमेंटल या स्पेशल एग्जाम में इंप्रूवमेंट का एग्जाम दे सकते हैं कि नहीं? तो नहीं। अगर आपने 23 में एग्जाम पास किया तो आपको 2024 के इम्प्रूवमेंट एग्जाम में शामिल होना होगा। अगर 22 में पास किया तो आपको 23 में शामिल होना होगा। मतलब एक साल के बाद ही आप इंप्रूवमेंट का एग्जाम में शामिल हो सकते हैं। तो इसके लिए अलग से कोई फॉर्म नहीं आता, इसके लिए अलग से कोई नोटिफिकेशन नहीं आता। मतलब रेगुलर बच्चों का फॉर्म भरा रहा है, इंप्रूवमेंट का भी फॉर्म भरा रहा है, उनका एडमिट कार्ड आया तो आपका भी एडमिट कार्ड आया। तो इम्प्रूवमेंट एग्जाम यही होता है। फर्क इतना है कि इसका जो फॉर्म भरने का फीस होता है रेगुलर बच्चों से कुछ ज्यादा होता है, 200-300 रुपये ज्यादा होता है, यही एक मेन फर्क है। बाकी सारी चीजें बिल्कुल सेम होती है, एडमिट कार्ड वही, आपका एग्जाम वही, क्वेश्चन पेपर वही, ओएमआर वही, कॉपी वही, सब कुछ वही, रिजल्ट भी साथ में ही आएगा, सब कुछ बिल्कुल सेम होगा। तो ये एक तरीका हो गया इंप्रूवमेंट एग्जाम देकर के अपने रिजल्ट को और बेहतर करने का। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि मान लीजिए किसी बच्चे ने अगर मैट्रिक पास कर लिया और इसी बीच इंटर में एडमिशन भी करा लिया और उसके बाद ये इंप्रूवमेंट का एग्जाम वो देना चाहे तो, तो उस कंडीशन में भी आप एग्जाम दे सकते हैं। आप एग्जाम दे करके अपने नंबर को बढ़ा सकते हैं। आपका जो मैट्रिक का रिजल्ट है वो इनवैलिड नहीं होगा। हाँ, रिजल्ट आ गया, नंबर बढ़ गया, तो वो जाकर के जहां आपने इंटर में एडमिशन कराया वहां जाकर के सबमिट कर दीजिए, आपका जो पहले वाला मार्कशीट था वो रिप्लेस हो जाएगा, बस इतना ही फर्क है। तो improvement exam देने में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। नंबर बढ़ाना है अगर आपको तो ये आपके पास सबसे बेस्ट विकल्प है। इसके अलावा भी कोई अगर सवाल आपके पास बच जाता है तो कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको जवाब देने के लिए तैयार हूं। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।